हेलो बच्चो, कल के लेक्चर में आपने मन के भूले भाले बादल पार्ट को समझ लिया होगा और उम्मीद है उसे याद भी कर लिया होगा तो आज हम इस पार्ट में आये हुए कुछ कठिन शब्दों को सबसे पहले अपनी कॉपी में लिखेंगे इन शब्दों को आपने तीन तीन बार लिखना है तो यह जो कठिन शब्द हैं इनको आप लिखे लिजिए जब्बर, तौद, गुब्बारे, कुबड, टकराने, मतवाले, तूफानी, सैतानी, जिद्दी इन शब्दों को नोट कर लिए इसके बाद कुछ शब्द और उनके अर्थ इनको हम शब्दा अर्थ के रूप में अपनी कॉपी में हमें लिखना है दोडने का अर्थ है भागने, जब्बर का अर्थ है बड़े और गुमाओदार, कुबड का अर्थ है पीट का उभरा हुआ हिस्सा या उटकी पीट, तौद का अर्थ पेट, तूफानी का अर्थ हल्चल मचाने वाले, शैतानी का अर्थ है सरारत, चुपके का अर्थ है छि इनको अपने कॉपी में अपने लिखना है आश्मान का विलों जमीन काले का विलों शाना का विलों जाना जिद्दी का विलों सुल्जा हुआ बोले भाले का विलों टेस तर्राट अब हम इस पार्ठ में कुछ ऐसे शब्द हैं जिनके वचन बदलेंगे एक वचन से बहुचन में तो बाल का बहुचन बालों गुबारा का बहुचन गुबारे उट का बहुचन उटों बादल का बादलों शैतानी का शैतानिया अब इस पार्ठ में कुछ नुक्ते वाले सब्द हैं जिन अक्षरों के नीचे बिंदी लगी होती है उस बिंदी को हम नुक्ता बोलते हैं तो नुक्ते वाले सब्द हैं दोड़ना, कूबर, उड़, बाड, तूफानी, जिद्दी फिल हाल आप इतना नूट कीजिए उसके बाद हम इन पार्ठों के प्रशनुततर भी आपको कराएंगे थैंक यू